हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार सदा रहें हमारे साथ। भारत के महान ग्रंथों और काव्यों का संपूर्ण संकलन। सब्सक्राइब करें Tilak.
कई तरीके की LED lights आपके घर और ऑफिस के लिए। GR LED lights, make India bright.
हे Ganga Maiya, तेरी शरण में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया। Ganga Maiya, Ganga Maiya.
हे Ganga Maiya, हर हर गंगे जय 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 हर हर गंगे।
निर्बल का बल तेरा ये जल, अमृत जैसा सबके लिए।
ओ इसमें नहा के तन निर्मल हो, मन पावन हो जो इसको पिए।
डूबे कभी ना उस प्राणी की नैया जिसकी तू बन जाए खिवैया। Ganga Maiya
तेरी जय हो जय हो जय हो Ganga Maiya. हर हर गंगे जय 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 हर हर गंगे, हर हर गंगे जय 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 हर हर गंगे, हर हर गंगे जय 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 हर हर गंगे।
Ganga Maiya, Ganga Maiya.
अब इस शरीर के साथ मुझे अकेला छोड़ दो। जब तक मैं न बुलाऊं महल के इस खंड में कोई नहीं आएगा। जाओ, यह मेरा आदेश है।
ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विचे। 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 ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं चामुंडाई। ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विचे। ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं चामुंडाई। ओम ह्रीं
इस विजय सभा में आप सबको संबोधित करते हुए मुझे हर्ष भी है और गर्व भी। हर्ष विजय का और गर्व इस बात का कि आज देवताओं की शक्ति का शंखनाद पूरे ब्रह्मांड में गूंज रहा है। इस विजय पर आप सब बधाई के पात्र हैं।
देवेंद्र की देवेंद्र की
जय!
इस युद्ध में सभी देवताओं ने पराक्रम दिखाया।
अग्निदेव की
जय, वायुदेव की वायुदेव की
जय, जय।
सभी देवता धन्यवाद के पात्र हैं।
हमने इस युद्ध में असुरों को पछाड़कर यह सिद्ध कर दिया है कि हमारी शक्तियों का असुरों के पास कोई उत्तर नहीं। देखा नहीं आपने अग्निदेव ने कैसे सारे असुर सेना को आग का कुंड बना दिया था?
हाँ हाँ।
नारायण नारायण।
अरे ये असुर क्या हैं? यदि मैं चाहूं तो समस्त ब्रह्मांड को जलाकर राख कर सकता हूं।
ऋषिवर नारद, हमारे वायुदेव की आप भी सराहना किए बिना नहीं रह सकते, क्योंकि इनकी एक फूंक ने असुरों की सेना को हवा में उड़ा दिया था।
वो तो मैंने हल्के से सांस छोड़ी थी। यदि मुझे क्रोध आ जाए तो किसी में सामर्थ्य नहीं जो मुझे रोक सके। मैं संपूर्ण सृष्टि को उड़ाकर पूरे ब्रह्मांड को उथल पुथल कर सकता हूं।
नारायण नारायण।
मैं अपनी बड़ाई नहीं करना चाहता, परंतु भगवान विष्णु भी जानते हैं कि ब्रह्मा की रची सृष्टि को मैं एक क्षण में डुबो सकता हूं।
निसंदेह मुनिवर, इसमें लेश मात्र भी संदेह नहीं कि यह युद्ध हम देवताओं ने अपने बल पर जीता है।
लेकिन देवेंद्र, ये युद्ध तो आपने।
मुनिवर, आप युद्ध के बारे में कुछ न कहें। आप युद्ध कला क्या जाने? आपने कभी हाथ में शस्त्र धारण किया ही नहीं।
नारायण नारायण, इतना अहंकार, इतना घमंड।
परंतु सारी सृष्टि जान गई है हमारा शौर्य, हमारा पराक्रम, हमारी शक्ति।
आज पूरे ब्रह्मांड में हमारी विजय का उत्सव मनाया जा रहा है, तो क्या हम अपनी विजय पर उत्सव नहीं मनाएंगे?
हाँ हाँ, अवश्य मनाएंगे, अवश्य मनाएंगे, उत्सव मनाएंगे, मनाएंगे उत्सव, तो फिर चलिए मनाएंगे।
अवश्य मनाएंगे। परंतु देवेंद्र, देवेंद्र मेरी बात तो सुनिए। Ganga Maiya की आरती का समय हो चुका है। अरे अग्निदेव, अरे वायुदेव, अरे भैया कहाँ चले? देवेंद्र, देवेंद्र, देवगण, Ganga Maiya की आरती का समय हो चुका है। देवेंद्र, Ganga Maiya की आरती का समय हो चुका है। देवगण, देवराज, नारायण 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 नारायण। प्रणाम Maiya. इतना अहंकार Maiya, नारायण नारायण। कौन सी बड़ी विजय पाली है देवताओं ने? कौन सा युद्ध जीता है? किसे हराया है युद्ध में? बलि को ना, हिरण्यकश्यप को तो नहीं, शुक्राचार्य को तो नहीं। और इस विजय पर इतना नशा चढ़ गया देवताओं को कि आपकी आरती भी भूल गए हैं Maiya. नारायण नारायण। Maiya, आप मुस्कुरा रही हैं Maiya. देवताओं के सक्षम में अपराध पर भी आप मुस्कुरा रही हैं।
एक मां के लिए उसकी संतान का कोई भी अपराध अक्षम्य नहीं होता। मां का दूसरा नाम ही क्षमा है। देवगण आज अपनी छोटी सी विजय पर बिल्कुल बच्चों जैसा व्यवहार कर रहे हैं। जब बच्चा चलना सीखता है तो वो पहले अपनी मां की उंगली पकड़कर चलता है, परंतु जब उसे विश्वास हो जाता है कि वो स्वयं चल सकता है तो वो अपनी मां की उंगली छोड़कर चलने का प्रयास करता है। इसका अर्थ ये नहीं मुनिवर कि बच्चा अपनी मां को भूल गया, वो तो केवल अपने बल पर बिना किसी के सहारे चलने का आनंद ले रहा है। देवता भी वही आनंद ले रहे हैं।
परंतु Maiya, क्या इस आनंद में अहंकार नहीं झांक रहा? फिर भी आप उन्हीं का पक्ष ले रही हैं Maiya.
हाँ ऋषिवर, मैं जानती हूँ ये अहंकार अल्प समय के लिए ही है। जब अहंकार का पर्दा देवताओं की दृष्टि से हट जाएगा तब सच्चाई उनका मुंह चिढ़ाएगी और वो एक छोटे बच्चे की भांति लज्जित हो जाएंगे।
और सर नीचा किए मेरे पास आएंगे, तो क्या मैं उन्हें दंड दूंगी? नहीं ऋषिवर, पश्चाताप की भावना से जब मन पवित्र हो जाता है तो उस मन पर संस्कार किए जाते हैं, उसका धिक्कार नहीं किया जाता। मैंने तो देवताओं को क्षमा कर दिया है।
मैं क्षमा की बात नहीं कर रहा हूं प्रभु। देवी Ganga तो देवताओं को क्षमा करेंगी ही, परंतु क्या देवताओं का अहंकार से ग्रस्त होना उचित है? यदि अग्निदेव, वायुदेव, वरुणदेव ऐसे देवताओं को अपनी विशेष शक्तियों पर अहंकार हो गया तो प्रभु सृष्टि का विकास होना यहीं रुक जाएगा।
ब्रह्मा जी ठीक ही कह रहे हैं प्रभु। यदि देवेंद्र स्वयं अहंकारी हो गए हैं तो देवता और दानों में अंतर ही क्या रह जाएगा?
और सबसे महत्वपूर्ण बात, ये देवता कैसे भूल सकते हैं कि असुरों पर जो उन्होंने विजय पाई है वो अपने बल पर नहीं, देवी Ganga के आशीर्वाद के कारण।
प्रभु, देवी Ganga भी आप ही का अंश हैं। उनके पास प्रदान किया गया आप ही का महाअस्त्र है और उस तेजस्वी महाअस्त्र का नाम है क्षमा। और यह क्षमा का महाअस्त्र उसी के पास होता है जो महाबलवान है, जो सर्वश्रेष्ठ है।
परंतु इंद्र, अग्निदेव, वायुदेव, वरुणदेव अपने आप को सर्वश्रेष्ठ समझने लगे हैं। इससे पहले कि अहंकार में आकर वो कुछ अनुचित कर बैठे, उन्हें ताड़ना चाहिए प्रभु, नहीं तो वो अपने आप को सर्वशक्तिमान समझने लगेंगे और ये आपका अपमान होगा।
हे ब्रह्मदेव, वे अज्ञानी हैं।
परंतु मेरे विचार में उन्हें थोड़ा दंड देना आवश्यक है।
हे महादेव, आप तो भली भांति जानते हैं कि देवी Ganga ने उन्हें क्षमा कर दिया है।
फिर भी प्रभु, उनके अज्ञान का नाश करके, उनके अहंकार को मिटाकर उन्हें सत्य का ज्ञान तो करा ही दीजिए।
हे महादेव, हे ब्रह्मदेव, देवी Ganga ऐसी मां है जो अपनी संतान का बुरा और भला जानती है और जो भूले भटकों को उचित मार्ग पर ला सकती हैं। तो हमें व्यर्थ ही चिंताग्रस्त होने की क्या आवश्यकता है?
आप चिंता छोड़ दीजिए ऋषिवर, माँ अपनी संतान को बहकने नहीं देगी। मैं देवताओं को सत्य के दर्शन करा दूंगी।
प्रणाम मातेश्वरी।
वाह मां, तेरी लीला अपरंपार है।
सब प्रबंध ठीक है।
हां, अब राजा देवेंद्र की सवारी आ सकती है। चलो चलकर उनको सूचित करते हैं।
हाँ।
सारा प्रबंध बढ़िया हो गया है, सब कुछ ठीक ठाक है।
अरे ये लड़की यहां कहां से आ गई?
देवेंद्र की सवारी आने वाली है, चलकर इसको हटाते हैं यहां से। चलो।
चलो।
ए लड़की, ये राजमार्ग है।
क्या है?
राजमार्ग है, राजमार्ग। यहां राजा की सवारी आने वाली है, रास्ता छोड़ो।
तोड़ूं? यहां मैं क्या तोड़ूं? यहां तो तोड़ने के लिए कुछ भी नहीं है। तुम्हारा सर तोड़ूं क्या?
लगता है कम सुनती है।
अरे कम क्या, बिल्कुल नहीं सुनती है, फिर भी इसे रास्ते से हटाना तो पड़ेगा ना। देखो, यहां राजा की सवारी आने वाली है।
मारी जाने वाली है? कौन मारी जाने वाली है?
मेरी मां, तुम यहां से हट जाओ।
अच्छा अच्छा, बैठ जाऊं। वैसे तो मुझे नहीं बैठना था, लेकिन तुम कहते हो तो बैठ जाती हूँ। ये लो। <laughs>
अरे ये क्या समझ गई? देखो, तुम यहां से जाओ।
जाऊं? क्यों जाऊं?
ओहो, मैंने कहा ना यहां राजा की सवारी आने वाली है।
अच्छा ठीक है। <laughs> पहले मैं अपनी बकरी को घास खिला दूं, फिर चली जाऊंगी।
अरे तुम अपनी बकरी को घास कहीं और ले जाकर खिलाओ। हाँ, तुम यहां से जाओ।
गाओ।
हाँ।
अच्छा अच्छा, वैसे तो मुझे गाना नहीं आता, लेकिन तुम कहते हो तो मैं गा देती हूँ।
हमारे पास समय नहीं है।
अरे समय नहीं है तो इसको स्वर्ग लोक से उठाकर फेंको यहां से। चलो।
चलो।
अरे ये तो कोई मायावी लड़की लगती है। चलो चलकर अग्निदेव को बताते हैं। चलो।
अरे तुम दोनों राजमार्ग की सुरक्षा छोड़कर यहां क्या कर रहे हो?
हम तो राजमार्ग की सुरक्षा का उत्तरदायित्व ही निभा रहे थे, परंतु
परंतु परंतु क्या?
एक लड़की ने हमें अपने हाथ से अंतरिक्ष में उड़ा दिया।
क्या? <laughs> एक लड़की ने?
हाँ।
तुम्हें?
इसको भी। हाँ।
तुम दोनों को?
हाँ।
एक हाथ से अंतरिक्ष में उड़ा दिया।
देव, ये कोई साधारण लड़की नहीं है, ये मायावी लड़की है, मायावी।
मायावी?
वो देखिए रास्ते के बीचों बीच बैठी है अपनी बकरी के साथ। हाँ।
चलो मैं उसे अपने हाथ दिखाता हूं।
चलो चलो चलो
चलो।
देखा देव, बकरी को घास खिला रही है, आपको तो घास ही नहीं डाल रही है।
हट।
अब मेरा मतलब है आपको कोई महत्व ही नहीं दे रही है। ए लड़की, देव ये ऊंचा सुनती है। अच्छा। ए लड़की, कौन हो तुम?
मैं भीलनी हूँ,
या स्वर्गलोक में क्यों आई हो?
अपनी बकरी को घास चराने। बेचारी बहुत भूखी है। पता है, मैं असुर लोक भी गई और नाग लोक भी गई, लेकिन इसका पेट ही नहीं भरा, इसीलिए यहाँ आ गई। वैसे ये कौन है?
अरे इनको नहीं पहचानती? ये अग्निदेव है, अग्निदेव।
कौन से जीव?
<laughs> जीव नहीं, अग्निदेव हैं। प्रणाम करो हैं।
प्रणाम? मैं किसी को प्रणाम प्रणाम नहीं करती। हाँ, अगर प्रणाम करना है तो आप मुझे प्रणाम कर सकते हैं, मैं आपको आशीर्वाद भी दूंगी।
<laughs> तुम मुझे आशीर्वाद दोगी? जानती हो मैं कौन हूं? एक पल में सारे ब्रह्मांड को आग लगाकर राख कर देने की शक्ति है मुझमें, शक्ति।
भक्ति? किसकी भक्ति?
ओहो, भक्ति नहीं, शक्ति, शक्ति।
<laughs>
जाओ, चलो जाओ यहां से।
मेरी बकरी का पेट भर जाए तो मैं खुद चली जाऊंगी, ठीक है?
हटाओ इस बकरी को, हटाओ और उठाओ उस लड़की को।
तुम मुझे यहां से नहीं उठा सकते।
तुम इतनी भारी हो, तुझे मेरी शक्ति का अनुमान नहीं है।
हाँ है। अभी तो तुमने कहा था कि तुम पूरे ब्रह्मांड को जलाकर राख कर सकते हो। <laughs> कहने से कुछ नहीं होता, करके दिखाओ तो जाने। वैसे ब्रह्मांड तो बहुत दूर की बात है, तुम अगर एक तिनके को भी जलाकर दिखा दो तो मैं मान जाऊंगी।
तुम हाँ।
अपमान कर रही हो।
मैं तुम्हारा अपमान नहीं कर रही हूँ, मैं तो सिर्फ तुम्हें एक नई दृष्टि देना चाहती हूँ।
<laughs> दृष्टि, दृष्टि तो मैं तुम्हें देता हूं। देखो मैं इस तिनके को कैसे जला देता हूं। देवी, मुझे क्षमा कर दो। आप निश्चय ही कोई सामान्य भीलनी नहीं हैं। आप अवश्य कोई भगवान का अंश हैं। मुझे क्षमा कर दो।
तेरी जय हो जय हो जय हो Ganga Maiya, तेरी जय हो जय हो जय हो Ganga Maiya, तेरी जय हो जय हो जय हो Ganga Maiya, तेरी जय हो जय हो जय हो Ganga Maiya.